आज बनने वाला है मटन मसाला, दम मसाला, मटन मसाला, आज एस्पेसल मटन मसाला आपके लिए एक केजी मटन लिया गया है, अब इसको धुलाई उलाई होकर सफाई हो चुका है, अब इसमें हम दही डालेंगे, दही डालेंगे, उसके बाद हम मसाला एड़ करेंगे, मसाला एड़ करने के बाद हम लोग इसमें गरम मसाला उवेरा सबसें मिक्स करेंगे, मिक्स करने के बाद, इसके बाद देखिए, यह हल्दी उल्दी डाला जा रहा है, डालने के बाद, अब देखिए, नेक्ष्ट काम इसका क्या है, अब इसका प्रोसेस, प्रोसेस देखिए, एकदम देशी घर में बनाया जा रहा है, अपना घर में, खाने का स्वाद देखिए, मटन का, ताजा मटन लिया गया है मार्केट से, अधर क्लोसन का पिष्ट डाला जा रहा है, आज सोचा गया है कि घर पे बनाया जाए, मटन, दम मटन, देख रहे हैं, नमक डाला जा रहा है, अब इसको अच्छी तरह से, मिक्स करेंगे हम लोग, घर का बना हुआ मटन का साथ कुछ अलगी होता है, कितना टेस्टील देखने में लग रहा है, देखिए कितनी अच्छी तरह से इसको सम मेटरियल डाला जा रहा है, अब इसका देखिए कैसे कैसे इसका प्रोसेस है, यही सबसे बड़ा इंपोर्टेंट है, अब देखिए इसमें कितना भरायटी का आइटम डाला जा रहा है, देखिए कैसा कैसे बनाया जा रहा है दोस्तों अब इसको देखिए मिक्स किया जा रहा है मिक्स किया जा रहा है मटन को मिक्स किया जा रहा है अच्छी तरह से अच्छी तरह से इसको मिक्स किया जा रहा है मिक्स करने के बाद का प्रोसेस देखिए कैसे क्या होगा क्योंकि घर में बनाया जा रहा है कि केजी मटन लेकर रहा है तो अब देखिए इसमें इसमें तेल गरम करने के लिए करहाई में पतिला है पतिला में रखा गया है पतिला में तेल गरम हो रहा है देखिए उसके बाद क्या-क्या डाला जा रहा है देखिए खड़ा मसाला सब खा मसाला है आपका जो आपको स्क्रीन पे दिखाई दे रहा है सेम टू सेम यही सब मसाले ने लेकि काम सा एक डलीजियस बन रहा है जो दोस्तों ऐसा मटं मसाला आप लोग कभी खाई नहीं होंगे गर में बनाए जा रहा है स्पेशल आप लोग के लिए दिखाने के लिए हमको खाना इसको टेस्ट करना है कि दीए कैसे बनाए जा रहा है दोस्तों अब यह फोरन डाल दिये है और फोरन डालने के बाद का प्रोसेस देखें क्या होगा क्योंकि मैं बिड़ी बना रहा हूं घर वाली खाना बना रही है इसलिए मैं आपको दिखा रहा हूं देखी कैसे बनाया जा रहा है देखिए मेगनेशन जो किया गया था उसको ऐसे डाल दिया गया जो मिक्स करके मटन रखा गया था अब उसको इसमें डाल दिया गया डाननेके बास, देखिए, मिक्स हो रहा है, पतिला ने, उसको मिक्स किया जा रहा है, अच्छी तरह से भूझा की धाएं मटन के भुजाई होने के बाद देखिए का प्रोसेस भुजाई खुब हो रहा है गिदम देखिए पानी छोड़ दिया इतना भुजाई हो रहा है देखिए मटन का रंग देखिए कितना रसेदार है और इसका इसमेल तो गजब आ रहा है देखिए ऐसा लग रहा है कि मुझे पानी आ गया मटन ऐसा बना है अभी तो भुजाई हो रहा है अब भुजाई हो रहा है पूरे मसाला का भुजाई हो रहा है मसाला के सांद मटन को भुजाई हो रहा है देखिए कैसा उसक कोईयां की कि रूंग कैशा कई देखिए मोतन कन sudah कि गदेकने में टेस्टी लग रहा है क्या capacity कैसा लाल कोई। मोटन का देखिए कॉलर कैसा चेंज हुआ कितना अच्छी तरसे भूजा ग्या है कि अधिये है रामजाल हुआ है ये देके के भूज़ा हुआ फ्राइख हफ्राइख जो है उसको इसमें डाल जिए एगा अगे को कुसुस में और रंगत के लिए देखी अधनेया का पत्ता है कि यावी डाल दिए गया अब देखिए आगे का प्रोसेस जिसमें पानी डल देगी है और अब देखिए इसका प्रोसेस के वह गोजब मटन दम मटन दम मसाले इसको देखिए दोस्तों यह स्पेशल में आप लोग के कि लिए एक वीडियो बना रहा हूं जो आप लोग दिखी एक घर में घर में कैसे बनाया जा रहा है एकदम पतीला में खूकर नहीं है पतीला बनाया जा रहा है देखिए कितना टेस्टी लग रहा है देखिए टेस्ट करने में तो और लाजवाब लगे देखिए मटन अब लग रहा है कि लाश्ट प्रोसेस है इसका अब तयार हो गया है लग रहा है दोस्तों हमारे चैनल को सब्सक्राइब किजिएगा जरूर यह देखिए मेरा दम दम मटन रेडी हो गया क्योंकि अब रेडी होने के बाद में में खाने के लिए जा रहा हूं आप लोग इस ऐसे ही घर पे मटन बनाईए एकदाम फूल प्रोसेस के साथ और बना कर हमको बताईएगा जरूर यह देखिए माल एकदम रेडी है देखिए मटन मसाला का माल रेडी है अब दोस्तों मुह में आ गया पानी अब मैं खाने जा रहा हूं आप लोग भी ऐसे बना कर टेस्ट करके आँको बताईए और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करके और हाई लेवर पर लेकर चलिए और मैं आप ऐसे ऐसे मेनू लेकर जरूर आपको मैं दिखाऊंगा झाल